हेलो गाइस विडियो में यहां पर आप लोग को बताएंगे कॉइन DCX के एक ओफर के बारे में जिसमें आप लोग 100 रुपय का फ्री बिटकोईन कैसे ले सकते हैं कैसे उसको अनलॉक करके वापस बैंक एकाउंट में अपने भेज सकते हैं तो इस ओफर को मैंने आप लोगों में उस वाले लिंक पर आप लोगों को क्लिक करना है जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो कॉइन DCX के एप पर चले जाएंगे आप लोग प्ले स्टोर पर आपको इंस्टॉल करिए फोन नंबर एमेल आइडी या जो भी डिटेल्स हैं उससे आप इस पर साइन अप कर लेते हैं तो साइन अप करते हैं के बाद जब आप अप में अंदर जाएंगे तो होंपर ही आपको दिखाए देगा प्रोमो कोड एंटर करने का आप लोग को एक प्रोमो कोड मिलेगा डिस्क्रिप्शन में उसको कॉपी करिए पेस्ट करिए ओके कर दीजे ओके करते ही आप लोगों को Bitcoin मिल गया है, मतलब Congratulations का Message आ जाएगा, अब बात क्या है कि भाई, वो मिलेगा आपको Locked Status में, और 30 दिनों के अदर अगर आपने उसका Unlock नहीं किया, तो आपका पैसा 100 रुपए चला जाएगा, तो अब आप लोगों को क्या करना है, आपको मैं बताता हूँ, आपको इसको Unlock करने के लिए, जो Rule है, उसके हिसाब से आपको एक Successful Trade करना है एप पर, Successful Trade का मतलब है, कि आपको कोई भी एक Cryptocurrency एक बार खरीदनी है और Sell करनी है, और बस आपका वो जो है Unlock हो जाएगा Bitcoin, after 30 days, इंस्टेंट नहीं होगा, इसको ध्यान रखिएगा, तो पहले आपको क्या करना है, सबसे नीचे है, बहुत सारे आप लोगों को मिलेंगे Cryptocurrencies, तो आप एक जिसे Tron है, उस पर क्लिक करिए, Buy and Sell का Option आएगा, तो आप Buy पर क्लिक करिए, क्योंकि पहले आपको Purchase करना पड़ेगा, तो आपने पैसा एड नहीं किया है, यहाँ पर CoinDC DCX में, तो आप एड फंड का Option आएगा, क्लिक करिए, 100 रुपा एड कर लिजे, 100 रुपा पर क्लिक करिए, मोबिक्विक से 100 रुपा उसमें एड कर लिजे, मोबिक्विक वालेट में पहले से 100 रुपा रखिएगा, तो वह instantly एड हुजाएगा, आपके CoinDCX में, तो Tron पर जा कर दिया, sell पर, sell पर क्लिक करिए, जितना भी amount आपको cryptocurrency का मिला है, वहाँ पर amount आपको बोलेगा, कि आप enter कर दिये, suppose 100 रुपा में एक cryptocurrency, मिला, example के लिए बोल रहा हूँ, तो आपको 1 cryptocurrency enter कर देनी है, एक amount, sell कर देना है, sell करता ही, वापस 100 रुपा आप लोगों को मिल जाएग क्योंकि minimum withdrawal है 500 रुपीज, तो अगर आप 100 रुपा को अभी रखना चाहते हैं, तो फिर आप 100 रुपा एड करिएगा, अधर वाइस आप withdrawal करना चाहते हैं, तो 500 प्लस का करिएगा, तो आप लोग वापस उस amount को वापस bank account में बेज पाएगे, ठीक है, ये काम जैसे ही आपन चाहस भी हो सकती है, वो unlock हो जाएगा, तो after 30 days जब वो unlock हो जाएगा, 100 रुपा का free bitcoin हो गया, but minimum withdrawal क्योंकि 500 रुपा है, तो आपको 400 रुपा का और भी खरीद लेना है bitcoin, जैसे ही 500 रुपीस के bitcoin आपके पास हो जाते हैं, तो बस आप instantly उस पूरे bitcoin को आप sell कर दीजे, तो आप 500 रुपीस एंटर करना है, जो bank account आपने एड़ किया था, उसको select करना है, okay करना है, और आपको 500 रुपीस आपके bank account मिल जाएंगे, तो अगर आपको ये process बहुत lengthy लग रहा है, तो simple भासा में ये समझे है, कि आपको promo code एंटर करके 100 रुपा का bitcoin लेना है, एक successful trade करना है, और after 30 days इसको withdrawal कर लेना, ये simple language में ये इसका process है, मैंने आपको थोड़ा detailed में सारी चीज़ें समझा दी, तो अगर आप 100 रखना चाहते हैं, तो रख लीजे, थोड़ा और डालना चाहते है, तो डाल लीजे, ये आपके उपर है, ये आपके उपर है, कि आपको क्या करना है, तो और उसके लवाज, टेलीग्राम पर बहुत सारे offers दिन भर बताता हूं, दिन भर मतलब है दिन भर, वो मिस्स नहीं करने हैं, तो टेलीग्राम हमारा जॉइन लिजे, इस वीडियो में इतना है, तब तेक लिए good day, good bye